बचपन से ही बच्चों को डायरी लिखने की आदत लगानी पड़ती है। एन फ्रैंक का देखिए, इन्होंने डायरी लिखी तभी तो हमें पता चला उनके जीवन में क्या क्या घटना घटी है और उनके उच्च विचार भी हमें इसी से पता चले। तो हिंदी में इस स्टोरी को सुनते हैं, लेकिन उसके पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और चलिए देखते हैं इस प्यारी स्टोरी को। ये देखिए, ये लड़की एन फ्रैंक है जिसने डायरी उसको बर्थडे गिफ्ट में, उसको जब तेरह साल की थी 1942 में, तब उसे दी गई थी और उसने तभी से लिखना स्टार्ट कर दिया था। तो उसकी डेली जो लाइफ थी, जो उसके साथ हो रहा था, वो सारी चीज़ें। तो सैटरडे जून ट्वेंटी नाइनटीन फोर्टी टू से उसने लिखना शुरू कर दिया था। वो दिन सैटरडे था और वो लिखते बैठने गई और उसने सोचा कि मैं पहले अपने डायरी पे क्या लिखूँगी, और ये सोचते सोचते उसने लिखना शुरू कर दिया कि मेरा एक भी दोस्त नहीं है। और यही बात मैं यहाँ पे क्लियर करना चाहती हूँ। तेरह साल की एक लड़की जो पूरी दुनिया में इकलौती एक ही है, जिसका कोई दोस्त नहीं है, जिसको बातें करना है, अपने मन की कहानी किसी को सुनाना है, तो किसको सुनाएगी? माता पिता, बहन भाई, ये सारी चीज़ें। अब यहाँ पे देख सकते हैं कुछ आप फ़ोटो दिख रहे हैं, जैसे कि उसके ज़िंदगी में जो उसके बहन भाई और माता पिता है, ये देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं उनकी ये फैमिली है, अंट्स है और एक प्यारा सा घर है। लेकिन फिर भी कमी सी तो लगती है और वो कमी है एक अच्छे फ्रेंड की। वो वही बोल रही है कि फैमिली मेम्बर्स और फ्रेंड में बहुत डिफरेंस होता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं फैमिली मेम्बर के साथ हम सारी चीज़ें डिस्कस नहीं कर सकते, और वो एक फैमिली मेम्बर में भी एक बहुत अच्छा फ्रेंड ढूंढ रही है। फिर भी वो बोल रही है कि आ, ये डायरी अब मैं जो लिखने जा रही हूँ इसमें जो मतलब लोगों का जिक्र होने वाला है, तो वो जिक्र अब वो लिखेगी कि आ, मेरी जो डायरी है वो मैं मैं अपने फ्रेंड की तरह मैं उसे ट्रीट करूँगी और इसे मैं किटी बोलूँगी। ये जो एन फ्रैंक है ये फ्रैंकफर्ट नाम की गांव में रहती है, शहर में रहती है, जो हॉलैंड में है, और उसके पापा वहाँ पे आए हुए हैं दूर से। तो 1933 वो एक्चुअली जूइश है। हमारी ज़िंदगी बिना चिंता के बिल्कुल नहीं हम जी सकते, ऐसी है। ये हमारे रिलेटिव जर्मनी में जो हिटलर और जूइश लोगों के खिलाफ वो लड़ रहे हैं, जूझ रहे हैं, सफरिंग कर रहे हैं। मैं 1940 हमारा गुड टाइम आ गया था थोड़ा सा, आ, और वो फर्स्ट वॉर वहाँ पे हो गया था। तो ये वॉर के कारण इन लोगों को बहुत तकलीफ़ हो गई और फिर जर्मन्स लोगों का उनके जो उनका जो घर था वहाँ पे कब्ज़ा हो गया था। और तभी से फिर जो लोग जो है इन लोगों की परेशानियाँ शुरू हो गई थी। हमको जो फ्रीडम है, हमारी फ्रीडम पूरी की पूरी खो गई थी एंटी जूइश लोग जो थे इन लोगों के कारण। तो हम जो लोगों को येलो येलो स्टार्स जो है ये पहनना पड़ता था। उसके बाद में हम जब स्ट्रीट के ऊपर चलते थे तो रात के आठ बजे से लेके सिक्स बजे तक ही हम जा सकते थे। कुछ भी करना है तो तभी। मतलब हमारी ज़िंदगी ऐसे ही गुज़र रही थी, ये वॉर के कारण और ये नफ़रत के कारण। तभी मेरी ग्रैंड माँ जो थी वो 1942 जनवरी मंथ में गुज़र चुकी। वो मरने के बाद फिर आ, मैं उनका प्यार बाद में कभी नहीं पा सकी। अब आप सोच सकते कि वो मर चुकी है तो नहीं। बर्थडे सेलिब्रेशंस 1942 में मेरा हुआ था और तभी ये गिफ्ट मुझे मिला था। ग्रैंड माँ जो है वो मेरी कैंडल उन्होंने जलाई थी और वो मेरे साथ ही थी। Sunday June twenty one nineteen forty two. अब संडे के बारे में लिख रही है, सैटरडे ख़त्म हो गया है उसके बारे में। डियरेस्ट किटी, मैंने आपको पहले ही बोला है कि डायरी को वो बोलती है। अब ये देखिए, ये टीचर है, मैथ के टीचर है और ये मैथ के टीचर उसे जैसे कि आ, मतलब वो पागल सी हो जाती थी जब वो आ, बहुत देर तक वो तो बातें करते रहते, सर अपना अपना पढ़ाते रहते थे, सर बहुत सारा एक्स्ट्रा होमवर्क दे देते थे और उसके साथ बहुत सारी वार्निंग भी दिया करते थे। और उन्होंने एक सब्जेक्ट जो चैटर बॉक्स था उसके बारे में हमको लिखने के लिए दे दिया था। इवनिंग जब है, मैंने मेरा जो होमवर्क है वो कंप्लीट कर लिया था और मैं अभी सोच रही थी कि जो चैटर बॉक्स जो सब्जेक्ट उन्होंने दिया है, तभी मेरे मन में एक ट्रिक आ गई थी। बहुत जूझ रही थी मैं, मतलब मैं बातें नहीं करती थी ना, तो इसीलिए अब ये चैटर बॉक्स बोले तो फिर मेरा मिसी मिस्टर जो सिंह जो सर हैं उन वो जब मेरा वो आर्ग्यूमेंट पढ़े थे तो बहुत हंस रहे थे। और फिर मैंने बातें करना, मेरे मेरे जो बातें हैं फ्रेंड लोगों के साथ वो तो कंटिन्यू रही थी। फिर उन्होंने हमें सेकंड ऐसे दे दिया था और सेकंड ऐसे में उन्होंने बोला था कि एन इनकॉरिजिबल चटर बॉक्स, ये टॉपिक उन्होंने अब हमें दे दिया था। ये भी मैंने लिखा और उनको दे दिया विदाउट कंप्लेंट। और दो दो मतलब ऐसे ही जो टॉपिक्स उन्होंने दिए थे पूरी वो मैंने कंप्लीट कर लिए थे। थर्ड क्लास अब थी और थर्ड क्लास में भी वही बातें वो पढ़ा रहे थे। मेरी टॉकिंग कंटिन्यू चालू ही रही थी, मैं बातें बातें ही कर रही थी। तभी एन फ्रैंक आपको बातें करने के लिए पनिश करना चाहता हूँ और ऐसे बोल के उन्होंने मुझे क्वैक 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 जो है चैटर बॉक्स से, मुझे तो चैटर बैक ही बोलते थे वो, और ये ऐसे मुझे लिखने के लिए बोला था। तो एक्चुअली मुझे पता चल रहा था कि ये सारे जो सब्जेक्ट्स, ये टॉपिक मुझे दिए जा रहे हैं, ये मतलब मेरा एक ऊपर एक जोक बन रहा था। लेकिन इससे मुझे पोयम्स, ये मैंने बहुत अच्छी सी पोयम बना ली थी। जैसे कि एक डक मदर है और उसके स्वैन फादर है, वो बेबी डकलिंग के साथ वहाँ पे तैर रहे हैं लेक में। और तभी अनफॉर्चुनेटली पापा के हाथ से डेथ हो जाती है और वो क्वैक क्वैक क्वैक। लकीली जो किसिंग है, इन्होंने इन्होंने इसको जोक की तरह से ले लिया था राइट वे। और फिर फिर भी हमारी बातें जो थी फ्रेंड लोगों के साथ कंटिन्यू होती रही और उसके साथ हमें एक्स्ट्रा होमवर्क भी मुझे मिलता ही रहा और मैं दिनों दिन मैं ये सारी चीज़ें लिखती गई। अब देखिए afternoon fifth July 1942 sixteen years old Margot जो उसकी ओल्डर सिस्टर है, उसके बारे में ये फिफ्थ जुलाई है 1942 है। उन्होंने एक कॉल उनको नोटिस के तौर पर दिया गया था और वो बहुत डेंजर था मतलब कैसे कि जैसे लेबर कैंप्स होते हैं। तो वहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये मतलब फ्रैंक जो है अर्ली मॉर्निंग में फ्रैंक फैमिली जो है, इन्होंने कपड़े वगैरह पहन लिए और अच्छे से निकल पड़े हैं वो अपना सब सामान लेके। अब ये घर परिवार सब छोड़ के जा रहे हैं और उसके मतलब उसके पापा जो है, एन के पापा जो है, ओटो फ्रैंक वो भी सीक्रेटली उनके फ्रेंड लोगों की हेल्प लेके, कलीग लोगों की हेल्प लेके अब वो सेट हो रहे हैं। कहाँ पे सेट हो रहे हैं तो हाइडिंग प्लेस में जा रहे हैं और जो है वो सीक्रेट एनेक्स नाम जो थर्ड फ्लोर पे है और उनके ही घर के पीछे है। जो मिस्टर फ्रैंक का ऑफिस बिल्डिंग है उसके यहाँ पे वो लोकेटेड है और ऐसे ही वो वॉर के टाइम में छुपना पड़ता था अपनी ज़िंदगी बचाने के लिए। बाकी की फैमिलीज़ भी है, जैसे वैन डैम्स है, sixteen years old son Peter, वो भी वहाँ पे है, आप देख सकते हैं, फैमिली दूसरे मेंबर्स भी है। तो और मिस्टर डसेल्स जो है ये नवंबर में उसको उन्होंने ज्वाइन कर लिया था एज अ फ्रेंड। अब आप देख सकते हैं कि कुछ क्वार्टर्स है, कुछ ग्रुप्स है, दो साल तक ऐसे ही ये लोग आ, उनको छुप के ही रहना था। और ये एक्सपीरियंस जो था एन के लिए, अब एन तो बहुत टॉकेटिव थी, उसके कोई फ्रेंड नहीं थी। अब एक फोर्थ अगस्त 1942 मॉर्निंग के टाइम में अचानक से पुलिस, जर्मन पुलिस जो है वो उस बिल्डिंग के पास आ गए और जो सीक्रेट एनेक्स है वो अब सीक्रेट बिल्कुल नहीं रहा था। इन्हें अरेस्ट कर कर लिया गया और फिर ट्रांसपोर्ट कर दिया गया जहाँ से वो आए थे। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि उनको कैंप्स में रखा गया था और तभी एन जो है 1942 में मर गई थी। वो बहुत बुरी तरीके से बीमार हो गई थी, उसको खाना प्रॉपरली मिला नहीं था। और यही वो डायरी है जिसने, जिसमें उसने सारी चीज़ें लिखी थी जो पापा ने बाद में पब्लिश की। नहीं तो हमें पता ही नहीं चलता था एन के मन में क्या हो रहा है, उसके साथ क्या क्या हुआ। अगर ये वीडियो आप लोगों को सच में मोटिवेट कर रहा है कि क्या क्या लोगों के साथ हो चुका है, फिर भी वो कितना अच्छे से लिख रहे हैं, तो आप भी मोटिवेट होजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, देखते रहिए ऐसे ही।